तो भाई नया नया वर्बल डायरिया आया है मार्केट में, ट्रूथ बॉम्ब के नाम से। ये बॉम्ब की तरह ये वीडियो गिरा है। Amit Mishra जी ने काफी अच्छी अच्छी बातें करी हैं Shubhankar Mishra जी से, और मेरे साथ है शुभ्रांशु तिवारी। इस वीडियो को रिव्यू करेंगे, रिएक्ट करेंगे दोस्तों, एकदम लाइव, हंड्रेड परसेंट लाइव रिएक्शन है ये। शुभ्रांशु तो वीडियो एक बार भी नहीं देखा मैंने, रील्स और शॉर्ट्स में देखा है। तो चलिए शुभ काम में देरी कैसी, शुभ्रांशु।
ये हमारा नाम भले शुभ्रांशु तिवारी है, हमारा इस वीडियो में दिखाए गए पात्र से दूर दूर तक कोई संयोग नहीं है। अगर होता है तो एक बहुत बड़ा दुर्योग, दुरुपयोग होगा, संयोग भी नहीं होगा। बाय the way, दो मिश्रा जी क्या बात कर रहे हैं उस पे तिवारी और श्रीवास्तव जी आज रिएक्ट करने वाले हैं। बहुत गंदा रिएक्ट करेंगे अगर ये खराब बात।
बहुत है, बहुत है।
मैं तो पहली बार सुन रहा हूँ, वीडियो प्ले करते हैं।
चलिए
बिल्कुल।
अंबाती रायडू की यही शिकायतें थी कि रखा गया लास्ट में, मिसकम्युनिकेशन।
मतलब जवाब दे दो क्लियर, एटलीस्ट बंदा क्लियर हो जाए ना कि यार ये चीज है, मुझे या तो इम्प्रूव करना,
क्लियर क्लियर।
क्लियर हो जाए। हाँ नहीं नहीं ठीक है, वो ठीक है।
आप क्लियर हो जाते हो उस टाइम पे।
आप मानते हो अभी ये चीजें बदल गई, अभी भी वैसी है?
लाइकिंग तो अभी भी है।
चले मैं उसको और अच्छे से फ्रेम करता हूँ।
हाँ।
एक खिलाड़ी है युजवेंद्र
यही रुकिए, ये कह रहे हैं चलिए हम और ट्रिगरिंग क्वेश्चन पूछता हूँ। ये कहना,
ये बिल्कुल ये प्रॉपर जर्नलिस्टिक अप्रोच से लिया गया इंटरव्यू है दोस्तों, इसका पॉडकास्ट से कोई भी लेना देना नहीं।
ये बेचारे जो लेफ्ट साइड में बहुत ही आराम से बैठे हुए मिश्रा जी के सपूत Amit Mishra जी, इनको भनक तक भी नहीं थी कि इनके
इन्हें क्या पता था। <laughs>
कि social media पे इनके चरित्र का जो निस्तारण किया जा रहा है Shubhankar Mishra द्वारा, खतरनाक।
ओहो नहीं नहीं नहीं, क्योंकि देखिए ना, आप, आप अगर इसके वीडियो के आप टाइम स्टैम्प्स भी अगर आप देखेंगे ध्यान से, तो इसमें Virat Kohli शब्द जो कीवर्ड है उसका <laughs> नाम कितनी बार इस्तेमाल किया जा रहा है। Virat Kohli, नवीन उल हक, विराट का राइज, विराट का ये, विराट का वो। यार कितने कितने मैं सोचता हूँ कितने अ, घर चलते हैं Virat Kohli के नाम पे।
बहुत। चलिए पहले हम वीडियो चलाते हैं।
चलिए
चहल, अच्छे स्पिनर है, मेहनत करते हैं, आपके बाद दूसरे अच्छे लेग स्पिनर वो रहे जिन्होंने कंटिन्यू किया।
जी। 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 जी।
हम्म।
आईपीएल में ज्यादा विकेट निकाल चुके हैं, आपने बधाई भी दी थी उन्हें।
हम्म।
युजवेंद्र चहल
पूरा होमवर्क करके आया है बंदा प्रॉपर।
आईपीएल में हाईएस्ट विकेट टेकर, आज तक एक भी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का मैच नहीं खेल पाए।
हम्म।
2021 में सेलेक्ट नहीं किया गया, 22 में सेलेक्ट किया गया तो डगआउट में बिठाया रखा, 23 वर्ल्ड कप में सेलेक्ट नहीं किया गया, 24 में रखा, तब भी सब श्योर थे कि शायद खिलाया नहीं जाएगा और इस वर्ल्ड कप में भी नहीं खिलाया गया।
जी।
वर्ल्ड कप के बाद जिम्बाब्वे टूर होता है, उसमें से उनको ऑटोमेटिक ऑफ कर दिया, जबकि
जिम्बाब्वे।
हम्म।
उनके साथी खिलाड़ी जो डगआउट में बैठे थे, जायसवाल, संजू सैमसन, उनका टीम में सिलेक्शन है।
हम्म।
आईपीएल में परफॉर्म किया था, वर्ल्ड कप में सिलेक्शन हुआ था, वर्ल्ड
जी। जी।
बहुत बढ़िया,
कप में खिलाया नहीं, अगले टूर में है नहीं।
बहुत।
हम्म।
लोग हैरान है कि ये क्या लॉजिक है, क्यों है, किस लिए, और वो इंसान क्या करे।
कौन? एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, ये social media पे तूने कहीं देखा कि लोग ऐसा क्वेश्चन कर रहे हैं कहीं पे भी?
ये क्या हो?
Did you see people?
हाँ देखा है यार, मेरे हिसाब से जो मिश्रा जी, Shubhankar Mishra के जो मोबाइलिया में social media चलता उसमें ये क्वेश्चन ज्यादा आता होगा। ये वो ऐसे थोड़ा टेक्निकल टर्म है, एक होता है कोहर्ट, ये वो उसी कोहर्ट में है जिसमें इनको स्पेशल वीडियो आ रहे हैं।
<laughs> अबे भाई कसम से यार, हम दोनों मतलब शायद हैशटैग क्रिकेट वाला जो टैग है हम बहुत फॉलो करते हैं और हम देखते रहते हैं भाई, हमारा काम है मतलब ऐसे न्यूज कवर करना, ये सब कवर करना।
और ये
मैंने आज तक एक भी फैन रिएक्शन ये नहीं देखा कि भाई युजवेंद्र चहल को लेके क्यों नहीं कर-।
हमारा रोटी रोटी।
तो रवि बिश्नोई जॉब छोड़ दे क्या भाई? हैं, छोड़ दे क्या?
मैं क्या, बिश्नोई भाई मैं क्या करूं, एक तो एक तो बिश्नोई भाई और भी हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं।
<laughs> चलिए मैं आपको एक चीज बताता हूँ। कई बार क्या होता है ना कि जैसे सिचुएशन हम बाहर गए खेलने, ये मेरे साथ तो बहुत हुआ है, मैं और को रिलेट कर सकता हूँ इसलिए
हाँ।
हम्म।
बता रहा हूँ आपको कि जैसे मैं इंडिया में आया, क्या वन अमित खेलेगा या जो भी है, एक एक्स वाई जेड खेलेगा, वो इंडिया में ज्यादा अच्छा परफॉर्म करता है। बाहर गए, नहीं यार वो निप नहीं मिल रहा है, वो ऐसी बॉल नहीं डाल पा रहा है, ये नहीं हो पा रहा। भाई आप जब तक खिलाओगे नहीं, मेरा कहने का मतलब ये कि एक बंदा 5 मैच बाहर बैठा है किसी सीरीज में, आप पहला मैच खिलाते हो, पहला मैच तो उसका एडजस्टमेंट लग जाता है, एडजस्टमेंट करता है, आप खिलाओ उसको तो मैच।
हम्म।
जैसे आप अब कुलदीप यादव, अभी इस आईपीएल से पहले कुलदीप यादव को यही बोला जा रहा था, मतलब आईपीएल के इससे पहले वाली सीरीज, ऑस्ट्रेलिया वाली सीरीज जो थी, मैं उसमें कमेंट्री भी कर रहा था,
हाँ, एक साल डेढ़ साल पहले, हाँ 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 हाँ।
हम्म।
तो यही बोला जा रहा था कि नहीं यार वो नहीं है, निप नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है, नहीं हो पाएगा इससे। अब सडनली चेंज कैसे हो गया?
हाँ, कुलदीप तो केकेआर में डगआउट में बैठते थे।
एग्जैक्टली वही मैं बोल रहा हूँ। एक टाइम पे ये हो गया था कोई आईपीएल में नहीं लेना चाह रहा था उनको, ठीक है ना।
ट्रू।
तो यही होता है कि जब प्लेयर जब खेलता है ना, उसको बताओ आप
अरे वो तो यार ऐसा बोल रहे थे कि यूपी में वो यादव और भाजपा का पट नहीं रहा इसलिए कुलदीप यादव को नहीं खिला रहे, ऐसा भी सुना था मैंने।
बिल्कुल बिल्कुल नहीं, वही वही रीजन वही था, वही रीजन वही था।
लेकिन ये षड्यंत्र, मतलब ये षड्यंत्र क्रिकेट के ग्राउंड पे कब आ गया?
हाँ, क्योंकि, क्योंकि, अ, कुलदीप यादव जो केकेआर में थे और कुलदीप यादव जो दिल्ली कैपिटल्स में जो बने हैं, उसमें कुलदीप यादव का कोई स्किल लेवल का कोई भी इन्वॉल्वमेंट नहीं है भाई। क्योंकि इन्होंने बोला ये वही कुलदीप यादव है जो कोलकाता नाइट राइडर्स के लॉजिक,
अबे भाई Kuldeep Yadav, इससे भी एक कुलदीप यादव का डिप आया था एक इंटरनेशनल क्रिकेट में, दबा के उनको पेला गया था।
लॉजिक is dying.
उसके बाद उनका एक डिप आया था, वो उन्होंने खुद एक्सेप्ट किया है कि वो वापस गया, उन्होंने अपने बेसिक पे बहुत काम किया, बहुत काम किया, और अब वो आ, बिल्कुल दलेरी से गेंदबाजी करते हैं, जो कहते हैं ना एकदम फुल, एकदम ट्रस्ट है उनको कि चलो मैं फ्लाइट करूँगा या मैं स्लॉट में दूँगा, आउट करने को देखूँगा, मैं बचने को नहीं देखूँगा। अगर आपको एक मैच याद आया, आया होगा, किसी एक बैट्समैन ने बहुत लिया था उनको, मुझे वो मैच याद नहीं आ रहा, लेकिन वो
ये आईपीएल में जब अ, मोइन अली के हत्थे चढ़े थे तब।
वो था, मुझे एक इंटरनेशनल मैच याद आ, आ रहा है कि वो बच पहले तो उन्होंने आउट करने को देखा तो उनको एक दो छक्का लगा, एक मतलब शॉट लगा, फिर वो नेक्स्ट जब स्पेल में आए तो वो बचने के लिए वो वाइड पे चले गए और उनको उधर से भी मार पड़ी।
हम्म। हाँ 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 हाँ।
समझा, मुझे वो मैच प्रॉपर याद नहीं आ रहा किसने, लेकिन मुझे ये याद आ रहा है कि किसी बैट्समैन ने उनको बहुत आ- अंटे लिया था।
जी जी जी।
तो उनको वो समझ में आया कि एज अ लेग स्पिनर आपको एक बहुत ही बड़े हृदय के साथ बॉलिंग करनी होती है।
हम्म।
लेग स्पिन एक कमजोर दिल वालों की चीज नहीं है।
नहीं, और और भाई मैं कहता हूँ बिल्कुल सही बात है।
अब जो कुलदीप यादव,
और amit mishra खुद has been a good leg spinner, मतलब वो अच्छे लेग स्पिनर रह चुके हैं।
यस जी
करेक्ट।
बिल्कुल।
और ये मतलब उनको इस टेक्निक की समझ है, ये सारी चीजें हैं। तो यहाँ पे उनको इन्हें काटना चाहिए था Shubhankar Mishra को, जो ये बोल रहे हैं कि वो कुलदीप यादव जो उधर है, वो जो कुलदीप, अरे यार तुमको मालूम है उस बंदे ने अपनी स्पीड पे कितना काम किया है, वेरिएशंस पे कितना काम किया है, कंट्रोल पे कितना काम किया है।
हाँ कि वो वही है। लेंथ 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 जो पिक डालनी होती है बैट्समैन को देख के, कितना गजब का लेंथ एडजस्टमेंट करते हैं लेफ्टी और राइटी को भाई। मतलब आ, इस में भी उन्होंने दिखाया जो मैक्सवेल को आउट किया था, कैसी खींच दी थी लेंथ एक पड़ा।
बिल्कुल। ओ हो भाई भाई, रॉन्ग वन डाली थी सीधा चाइना मैन प्रॉपर।
कैसे सेम, मतलब कैसे सेम कुलदीप यादव है, मतलब आई I disagree with this. लेकिन ठीक है, देखते हैं और भाई क्या बोलते हैं भैया जी।
वो वो वाला टाइम स्टैम्प लगाइए, विराट कोहली वाला।
विराट कोहली वाला लगाऊँ मैं, शायद ये है। आई थिंक ये वही है, लेकिन उस पर कुछ बताया नहीं इन्होंने टाइम स्टैम्प वही।
अभी अभी हाँ, अभी चल रहा है, अभी आगे वो बताएँगे विराट कोहली से।
ये चीज है, इसको इम्प्रूव करो। आप उसको बीच मझधार में बिठा दोगे ना तो वो कंफ्यूज हो जाएगा, हो जाता है कंफ्यूज, उसके बाद उसको समझ नहीं आता मैं क्या करूँ।
हम्म।
कई बार आप युजवेंद्र चहल जैसे प्लेयर बॉलर है, आपने नाम लिया, आप उनसे सिर्फ बॉलिंग की एक्सपेक्ट करो कि भाई वो बॉलिंग करके दे आपको। आप उनको
भाई युजवेंद्र चहल से हमने कैबरे का भी एक्सपेक्ट किया था। हाँ मतलब वो जो मैदान पे ऐसे करके नारायण वाली पोजीशन में बैठ जाते हैं, वो जरूर उनसे एक्सपेक्टेशन है social media वालों की।
नहीं, हमने कहा
लेकिन भाई मतलब मैंने तो नहीं देखा कभी ओपन करा दिया हो युजवेंद्र चहल से कि भाई आज तुम
ये नहीं, ये ये, ये बोलना ये चाहते हैं। अभी आप पूरी बात सुनिए, पूरी आप ये पूरा सेंटेंस सुनिए एक बार, इंटरेस्टिंग है।
कहोगे भैया आपको चालीस रन भी बना के देगा तो नहीं देगा वो बंदा,
वही।
ठीक है ना। पहली बार आप सिलेक्शन ऐसे करते हो, कई बार चेंज ऐसी होती है। अब रविंद्र जडेजा थे, अक्षर पटेल थे, दोनों एक चीज काम करते हैं, दोनों करते हैं, आपको एक की जरूरत थी, हालाँकि वर्ल्ड कप जीत गए, बहुत अच्छी बात है, आपको एक की जरूरत थी, आप युजवेंद्र चहल को डाल सकते थे जैसे लेग स्पिनर, तो बहुत सारी ऐसी चीजें हैं।
हम्म। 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 बट अगली सीरीज में ड्रॉप करने का लॉजिक क्या था?
हाँ।
बाकी सबको मौका मिला है,
हाँ, ये, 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 ये देख, इसे कहते हैं आप उस दूसरे के ना putting words into someone's mouth. This is what is happening, this is what is.
Yes, yes. अरे नहीं, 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 आप तो बहुत आराम से बात कर रहे हैं, हम आपको पिंच करते हैं ना।
हाँ, हाँ।
ये ऐसे कैसे, हम आपकी चरित्र के ऊपर ऐसे सवाल उठवा देंगे ना social media में। अरे Amit Mishra जी, आपको समझ ही नहीं आ रहा किस नाक के सामने आप बैठ के काम कर रहे हैं।
भाई रेलेवेंस की लड़ाई है सिर्फ।
हंस रहा है बंदा लाइव। मतलब देखो ये जो लाइन बोली कि चलो ठीक है उसमें तो ले गए, अगली सीरीज में क्यों ड्रॉप किया, जानने के लिए देखते रहिए।
कोई, कोई बात नहीं कर रहा है यार इस बारे में, ये सीधा सीधा उठाया गया टॉपिक है ट्रिगर करने के लिए, कुछ नहीं।
बिल्कुल।
उस इंसान को आपने आईपीएल की परफॉर्मेंस पे लिया, वो आपका एक टाइम पे प्रीमियम बॉलर था, आपने उसको वर्ल्ड कप में नहीं खिलाया, चलो ठीक है आपका कॉम्बिनेशन था, बट अगर आप संजू सैमसन जायसवाल को अगली सीरीज में मौका दे रहे हो, शिवम दुबे को दे रहे हो, खेल के वहां पे जो बॉम्बे टूर है यहाँ नहीं मिला मेन टीम में, तो उसको क्यों ड्रॉप कर दे रहे हो?
हम्म। हाँ। नहीं कई बार हाँ, यही है ना, यही
वॉशिंगटन सुंदर का सिलेक्शन हुआ, वो बाहर है,
अब, अब ये आजकल ना कॉन्सेप्ट चल गया कि young player, young player, young player. बेचारा जो तीस बत्तीस तैंतीस साल का प्लेयर है जो खेल रहा है, परफॉर्म कर रहा है, उसके बारे में आप क्या कहोगे? आपकी फिटनेस को पूरा फुलफिल कर रहा है वो, जब आप खिला रहे हो परफॉर्म कर रहे हो, तो उसको कोई चीज क्लियर बताओ ना फिर, या तो कि भाई हम तेरे को नहीं देख रहे आज के बाद।
तो यानी, यानी सेम क्लास जो आपके टाइम में क्यों था वही अभी भी लग रहा है।
ऐसे ही लग रहा है ना जिस तरह से आप बता रहे हैं।
आपने एक अच्छी बात और कही, बत्तीस तैंतीस साल के प्लेयर संजू सैमसन बत्तीस तैंतीस साल के हैं,
हाँ जी,
हम्म।
आपको लगता है वो अगला वर्ल्ड
कैसे नहीं, कैसे हम संजू सैमसन का नाम नहीं लेंगे? संजू सैमसन
हाँ, क्योंकि हमारी जो, हमारा जो प्रिय मल्लू ऑडियंस है उसको भी तो ऑफेंड होना है भाई वीडियो देख के।
होना है भाई, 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 भाई।
भाई और ये देख तू, और इसने इसका जो, अ, वो है क्या कहते हैं टाइम स्टैम्प, वो लिखा है विराट से शिकायत, पर विराट कोहली के बारे में एक भी बात नहीं हुई है, बस स्टार्टिंग में हुई है कॉन्टेक्स्ट सेट करने के लिए, और कुछ नहीं।
वर्ल्ड कप खेल क्यों?
मुझे नहीं लगता, क्योंकि उनकी एज हो गई है, अब वो चौंतीस साल के हो जाएंगे। यंग प्लेयर इतना आ गया टी ट्वेंटी के अंदर, सबसे बड़ा कॉन्सेप्ट यही चल रहा है, और आपके विराट कोहली जी ने ही ये कॉन्सेप्ट बनाया है कि टी ट्वेंटी
आपके विराट कोहली जी, विराट मिश्रा नाम नहीं है उनका, पहली बात। विराट,
हाँ सही बात है, thanks, thanks for the clarity sir.
आपके विराट कोहली ने, Shubhankar Mishra can not afford Virat Kohli, nor nor his channel. So कृपया ये ना कहें, अ, ज्यादा अगर बोलेंगे तो हम ब्राह्मण कम्युनिटी इन दोनों मिश्राओं जिनमें से एटलीस्ट एक को तो बायकॉट कर देंगे।
<laughs>
मेरे साथ ब्राह्मण कम्युनिटी के बहुत लोग इस बात से सहमति, अ, व्यक्त करेंगे, क्योंकि आपके विराट कोहली का क्या मतलब है कि मतलब सो कॉल्ड विराट कोहली, आपके विराट कोहली। देखिए मेरे अंदर का जर्नलिस्ट मत जगाइए, क्योंकि मैं भी ट्रिगर करना जानता हूँ।
So called. हम्म, चलिए खैर,
आपके विराट कोहली, फिर से एक
अब, अब देख, अब, अब बात आ गई संजू सैमसन के ऊपर। अब, अब जरा चलते हैं वहां पे, अ, ये अगले टाइम स्टैम्प पे
जी नहीं ये कॉन्सेप्ट टी
आपके विराट कोहली।
चलते हैं।
ट्वेंटी के अंदर यंग प्लेयर ज्यादा परफॉर्म करते हैं,
हाँ।
हम्म।
उनको ज्यादा रिक्वायरमेंट है, बट वो खुद, खुद 36 के हैं,
बट रोहित तो सैंतीस, रोहित तो सैंतीस साल के हैं, विराट को 36 के हैं,
अबे यार,
तो यही मैं कह रहा हूँ कि
तो संजू फिर 34 पे क्यों नहीं खेल सकते? मतलब ये क्योंकि अभी तक वो बाहर बैठे थे,
अबे 34 से फर्क नहीं पड़ता, 34 की एवरेज होनी चाहिए टी ट्वेंटी में और 134 के ऊपर उसका स्ट्राइक रेट होना चाहिए। फर्क इस बात से पड़ता है, जो कि अनफॉर्चुनेटली संजू सैमसन की कुछ ऊपर नीचे रहा है। संजू सैमसन की सभी, अ, क्रिकेटिंग सेंस रखने वाले सभी, अ, दर्शक बहुत ही रिस्पेक्ट करते हैं, लेकिन इनको भी पता है कि जब उनको मौके मिले हैं वो मौके शायद अभी कन्वर्ट नहीं हुए हैं। This is why the competition.
और अब मिलेंगे मौके भाई, क्योंकि वो 34 साल के हो चुके हैं। मतलब क्या, क्या, क्या लॉजिक है यार ये। मतलब क्रिकेटिंग एबिलिटी की तो कोई बात ही नहीं कर रहा है, माइंडसेट की कोई बात ही नहीं कर रहा है, सिर्फ और सिर्फ just milking the hell out of something.
बिल्कुल। hmm, मैं तो मतलब मैं तो आई वोंट बी सरप्राइज कि इस वीडियो में आगे स्किन कलर की भी बात हो जाए। बोलेंगे ये स्किन कलर, क्योंकि उन्होंने कम्युनिटी की बात कर ली, आईपीएल टीम की बात कर ली कि इस आईपीएल टीम से आते हैं नहीं खिलाया, एज की बात कर ली, अ, परफॉर्मेंस की बात कर ली कि आईपीएल में बहुत परफॉर्म किया, यूजी चहल उसको नहीं खिलाया।
<laughs>
तो देखते हैं अभी क्या क्या बातें करते हैं, मैंने तो देखी नहीं है, तो इंटरेस्टिंग है।
पहले धोनी थे, फिर कोई और था, पंत। अब आप कह रहे हो कि उन्हें शायद खिलाया नहीं जाएगा
खिलाया जाएगा, लेकिन उनको बहुत ज्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी परफॉर्म करनी पड़ेगी, तब जाके सोचा जाएगा।
तब,
या तो अब वो अगर टीम में है तो अगले 3 साल तक टीम में रहें जब तक वो वर्ल्ड कप ना हो, तो वो खेलेंगे, अदरवाइज बहुत मुश्किल है, क्योंकि यंग प्लेयर इतने आ गए हैं। ईशान किशन आप कहते हैं बेस्ट प्लेयर है टी ट्वेंटी का, बाहर बैठे हैं, वर्ल्ड कप में नहीं है, आप वर्ल्ड कप जीत गए।
हम्म,
आ, ऋषभ पंत हैं, के एल राहुल आपके पीछे हैं, और ध्रुव जुरेल, जितेश शर्मा, इतने प्लेयर आ गए हैं आपके पीछे, बंदे लगे हुए हैं।
ध्रुव जुरेल, जितेश शर्मा,
और जिस तरह का ये फॉर्मेट है, यहाँ पे सबके माइंड सेट हो गया है एक कि भैया young player, young player, young player, young leg, लेकिन आपको जिताते कौन है?
हम्म।
आप वो लेके जाइए जरा विरा, विराट कोहली नवीन उल हक कांड, वो, वो, वो किया है इन्होंने अलग से। हाँ
एक बड़ी जबरदस्त कांड आईपीएल में हुआ।
कांड।
ये देखो, ये
रामायण देखने वालों से गुजारिश है कि लंका कांड से भी खतरनाक कांड की चर्चा होने वाली है, आप उस कांड को सुनिए।
गंभीर आपके मेंटोर थे, आप खेल रहे थे, नवीनुल हक विराट कोहली के कांड, बाद में गले वले मिल गए, social media पर नॉर्मल कर दिया।
जी जी हाँ,
क्या हुआ था नवीन कांड में? बड़ा चर्चा रही, बड़ा बवाल हुआ, लखनऊ सडनली फेवरेट टीम बन गई कुछ लोगों की।
एक्चुअली वो, आ, स्टार्ट हुआ, आ, बेंगलोर में हम मैच खेल रहे थे, लास्ट ओवर में मैच हम जीते लोग, तो उसमें गंभीर ने थोड़ा सा एग्रेशन दिखा दिया, हल्का फुल्का, हाँ, क्योंकि पब्लिक ना बहुत ज्यादा उल्टा पुल्टा कर रही थी, पब्लिक बहुत ज्यादा उल्टा पुल्टा शोर मचा रही थी, ये कर रही थी।
हम्म, रवि और वो हेलमेट पटक दिया गया। हम्म,
तो लास्ट में क्या हुआ कि, आ, हम मैच जीत गए, तो गौतम गंभीर ने कहा कि भाई इतना शोर मत मचाओ, चुप हो जाओ, हम जीत गए।
हम्म। गौतम गंभीर ने ये बात बड़े ही, अ, विनम्रता के साथ कही थी कि देखिए आप प्रियजन दर्शकों से हमारा सविनय निवेदन है कृपया हल्ला गुल्ला ना मचाएं और हमको स पूरी सहमति से और पूरे सम्मान से हमें इस मैच को जीतने दें, तो इसलिए उन्होंने ये किया।
विनम्रता के साथ की थी। बिल्कुल ये किया बिल्कुल कायदे से। We love Gautam Gambhir by the way guys, just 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 clearing.
ji ji.
Virat Kohli को शायद वो पसंद नहीं आई चीज।
अच्छा
नहीं, रवि बिश्नोई ने वो उठा के, वो आवेश खान ने हेलमेट पटका था और
आवेश खान ने, हाँ।
देखिए, मतलब ये इंसान ट्रिगर करने के आंधी में इतना ज्यादा बह चुका है कि इसको बच्चे के नाम भी नहीं, खुद इतना आवेश
<laughs> अरे भाई तू कांड कैसे भूल गया? अरे रुक मैं तुझे याद दिलाता हूँ भाई। भाई हेलमेट फेंका था तुम्हारी टीम के लौंडे ने।
के। भाई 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 भाई।
और Ravi ने ये करते हुए,
This is too good.
हाँ कुछ हुआ
ये ये
हाँ,
हम्म, कुछ हो।
बीच में विराट कोहली की तरफ से, किसी की तरफ से, चलो वो तो बात खत्म हो गई, बात वहीं खत्म हो गई।
हम्म,
लेकिन हमें नहीं पता था विराट कोहली इस चीज को कैरी ऑन कर गए हमारे मैच में।
हम्म, और पूरे मैच में विराट या
वो तो चीज ठीक है, हमें उससे प्रॉब्लम नहीं था, लेकिन वो he started abusing our players.
अच्छा।
हम्म सही बात।
कोई भी जा, कैल मायर्स से उसकी क्या दुश्मनी है, उसको उल्टा बोल रहे हैं आउट होने के बाद। नवीन लोग बॉल डाल रहे हैं, उनको उल्टा बोल रहे हैं, मतलब कुछ भी बोल रहे थे,
गालियां दे रहे थे विराट। हाँ जाहिर,
गालियां दे रहे थे, गाली कैसे दे सकता है वो? <laughs> मेरे देश का होके गाली कैसे दे दी उसने?
बिल्कुल नहीं है, और हमको समझ नहीं आता अंग्रेजी और हिंदी में अनुवाद बदल कैसे जाता है। He started abusing our players, गाली दे रहे थे नहीं, सुना तुमने ना? He he started abusing our players, गाली दे रहे थे नहीं। अबे if you say he started abusing our players, उसका हिंदी में अनुवाद होता है कि वो उन्होंने हमारे खिलाड़ियों को अपशब्द कहना प्रारंभ कर दिया था।
सही बात है ये तो। अरे यार
गाली दे रहे थे नहीं।
नहीं।
सुनो बहुत ध्यान से देखो,
डाल रहे हैं, उनको उल्टा बोल रहे हैं
गालियां दे रहे थे विराट,
देखो,
आउट होने के कोई भी जा रहा है, कैल मायर्स से उसकी क्या दुश्मनी है, उसको उल्टा बोल रहे हैं आउट होने के बाद। नवीन लोग बॉल डाल रहे हैं, उनको उल्टा बोल रहे हैं,
I think और पीछे
गालियां दे रहे थे विराट,
मतलब
और पीछे और पीछे, he started he started with that.
उससे प्रॉब्लम
और पूरे मैच में विराट या
सुनिए,
और पीछे और पीछे और पीछे और पीछे।
ठीक है, हमें उससे प्रॉब्लम नहीं था, लेकिन वो he started abusing our players.
हाँ ये
he started abusing our player, ठीक है,
started abusing.
कुछ भी बोल रहे थे, बॉल डाल रहे हैं,
हाँ जाहिर, दिल्ली
सुन,
उनको उल्टा बोल रहे हैं, मतलब कुछ भी बोल रहे थे,
गालियां दे रहे थे विराट,
कुछ भी बोल, गाली बोले तो नहीं, कुछ भी बोल रहे थे।
हाँ जाहिर,
गा, गा, कुछ भी बोल रहे थे, गाली नहीं दे रहे थे।
दिल्ली वाला क्या मीठा
सुन, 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 यही नहीं और सुनिए, ये, ये बहुत ही, बहुत ही रेसिस्ट I would say, या फिर जो भी टर्म है इसके लिए, क्षेत्रवादिता की प्रचंड सीमा पार करते हुए।
बोल रहे हैं, मतलब कुछ भी बोल रहे थे।
गालियां दे रहे थे विराट, हाँ जाहिर, दिल्ली वाला क्या मीठा थोड़ी ना बोलेगा।
और
ये ये भाई जिसको ऑफेंड होना है ना वो यहाँ हो जाओ मेरे दिल्ली वालों।
भाई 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 दिल्ली वालों यार,
सारे ये बावन, ये बावन मिनट उनसठ सेकंड पे ये जो बोला गया है ना भाई, मैं नहीं सहता, मैं बिल्कुल भी नहीं सहता भाई।
भाई मैं दिल्ली में चार साल रहा हूँ, मेरे को बुरा लग गया है तो जो चालीस साल,
<laughs> भाई मैं दस साल रहा हूँ यार, मैं मैं I am hurt, I am hurt.
I am hurt bro deep.
Shubh Shubhankar Mishra ji, I am hurt.
मेरे मेरे Delhi कहना क्या चाहते हो, दिल्ली से हो तो मीठा तो नहीं बोलोगे क्यों भाई?
हाँ नहीं नहीं सही बात है, विराट कोहली तो है दिल्ली से।
यार ऐसा सुनो तो सुनो, यही बोला ना फिर से कंफर्म करते हैं यार।
हाँ हाँ एक्चुअली एक्चुअली
मतलब कुछ भी बोल रहे थे।
हाँ जाहिर दिल्ली वाला क्या मीठा थोड़ी ना बोलेगा।
और हाँ मतलब।
दिल्ली वाला क्या मतलब मीठा थोड़ी ना बोलेगा।
ये भाई
पॉलिटिकल पार्टी को सपोर्ट करने वाले भाषण ही है कि दिल्ली वाला तो क्या मगर मीठा नहीं बोलेगा। वाह।
ये वही है ना फेवरेटिज्म और अ,
नहीं सह सकते यार, नहीं सह सकते भाई, मैं बंद कर रहा हूँ, मैं वीडियो ही बंद कर रहा हूँ यार, मेरे को नहीं करना।
क्या क्या तो लिबरल चीजें हो रही हैं यहाँ पे।
भाई तू कितना भी रोके मैं नहीं रुक रहा भाई, मैं जा रहा हूँ यार, मैं मैं से नहीं सहा जाएगा यार।
<laughs>